हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 अक्टूबर से लेकर 24 अक्टूबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं three of pentacles and butterfly. तो देखिए, सबसे पहली बात, बटरफ्लाई का कार्ड कहता है अ चेंज फॉर बेटर। तो इस वीक कुछ चेंजेस आ सकते हैं जो कि एक बेटर चीज़ें, एक you know again मैं कहूँगी कि पॉजिटिव चीज़ें इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ला रहे हैं। और थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड स्पेसिफिकली अगेन मैं कहूँगी प्रोफेशनल लाइफ के लिए बहुत ही अच्छा कार्ड माना जाता है। ये काम की बात करता है, अपने टैलेंट्स, अपनी स्किल्स को शेयर करने की बात करता है, अगेन अपने टैलेंट्स, अपनी स्किल्स को एनहेंस करने की बात करता है, टीम वर्क में काम करने की बात करता है, कहीं मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल, मॉनेटरी या फिर पैसे से रिलेटेड फ़ायदा भी होने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए अगेन इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे आप ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट कर सकते हैं, ज़्यादा लोगों से बात कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पार्टनरशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से आप ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं, बात कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने आइडियाज़ शेयर कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप गाइडेंस ले रहे हैं या फिर आप गाइडेंस दे रहे हैं, आप काउंसलिंग ले रहे हैं या फिर आप काउंसलिंग दे रहे हैं। तो देखिए, जो भी हो, मैं आपको यही कहूँगी जेमिनीज़ कि आप लाइक माइंडेड लोगों के साथ ही कनेक्ट करें। स्पेशली देखिए, अगर आप पार्टनरशिप में कोई भी काम करना चाह रहे हैं तो थोड़ा सा ख्याल रखें कि उनके साथ अगेन आपका इंटरेस्ट मैच करता है और कहीं वो भी आपकी ही तरह अपने गोल, अपने मकसद के लिए पैशनेट हैं। और देखिए, ओवरऑल के लिए देखें तो प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक की एनर्जीज बेटर दिख रही हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि मॉनेटरी गेन या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड गेन आपको इस वीक ही हो रहा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी काम आप इस वीक कर रहे हैं, कहीं you know आगे जाके इसी काम के लिए एक मॉनेटरी गेन भी आपको होता हुआ दिख रहा है।
आप बहुत ज़्यादा अपने करियर, अपनी प्रोफेशनल लाइफ पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं। छोटी छोटी सी डिटेल्स पे भी आप अटेंशन देते हुए दिख रहे हैं और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड अगर आपको अपने स्किल्स को अपडेट करना पड़े और नॉलेज गेन करनी पड़े तो वो भी आप करने के लिए रेडी दिख रहे हैं। और फिर से देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने टैलेंट्स, अपनी स्किल्स को शेयर कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं डेथ, रिवर्स एंड गेवल। तो देखिए, डेथ का कार्ड एंडिंग और बिगनिंग की बात करता है। बहुत सारे लोग इस कार्ड को देख के डर जाते हैं और फिर से मैं कहूँगी कि इस कार्ड को देख के डरने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि सिंपली ये एक एंडिंग और बिगनिंग की बात करता है और ये जनरल रीडिंग है तो ये एंडिंग, ये बिगनिंग सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई बिहेवियर, कोई आदत हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई काम हो सकता है। लेकिन देखिए, ये कार्ड कहता है कि ये एक एंडिंग, बिगनिंग या मैं कह सकती हूँ ये एक ट्रांजिशन वाला फेस इतना आसान नहीं है, क्योंकि पुरानी चीज़ों को कहीं आप एंड नहीं कर पा रहे हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा पुरानी चीज़ों से अटैच हो रहे हैं और नई चीज़ें जो आपकी लाइफ में आ रही हैं उनको कहीं आप पूरी तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं या मैं कहूँगी कि आप welcome नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी जेमिनीज़ कि जब तक you know हम पुरानी चीज़ों को एंड नहीं करते हैं, नई चीज़ों को अपनी लाइफ में welcome नहीं करते हैं, तब तक कहीं एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस भी हमारी लाइफ में नहीं आती है। और देखिए, हरदम ही कुछ ना कुछ हमारी लाइफ में एंड हो रहा है और कुछ ना कुछ शुरू हो रहा है। कुछ चीज़ें इतने सटल लेवल पे होती हैं कि कहीं हम रियलाइज़ ही नहीं कर पाते हैं। जैसे कि दिन हर दिन एंड होता है और नई सुबह होती है, नया दिन शुरू होता है। और कितनी बारी होता है कि दूसरे दिन का हम इतना बेसब्री से इंतज़ार करते हैं क्योंकि हमें पता होता है कि नया दिन फ्रेश चीज़ें या फिर नई चीज़ें हमारी लाइफ में आएगा। लेकिन कुछ चीज़ों के लिए हम इस चीज़ को नहीं रियलाइज़ कर पाते हैं या फिर ये एक्सेप्टेंस, ये एक एंथुजियाज़म नहीं ला पाते हैं। तो फिर से देखिए, जो भी चीज़ छोटी या बड़ी बड़ी आपकी लाइफ में इस वीक एंड हो रही है, एक नई बिगनिंग आ रही है, उसको आप खुले हाथों से you know welcome करें और पुरानी चीज़ों को आप let go करें। देखिए, बचपन में भी जब पुराने जूते हमें छोटे हो जाते हैं तो कितने मज़े से हम उनको let go करते हैं और नए जूते कितनी खुशी-खुशी लेकर आते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि अगर हम पुराने जूतों को let go नहीं करेंगे या फिर उनको हम पहनते रहेंगे तो हमारे पैर में दर्द होगा, हम उतनी तेज़ी से आगे भी नहीं बढ़ पाएंगे। और इसीलिए शायद हम पुराने you know shoes को अगेन मैं कहूँगी let go करते हैं, नए शूज़ को लेकर आते हैं। तो यही चीज़ आपने अपने पर्सनल फ्रंट पे भी इस वीक अप्लाई करनी है। जो भी चीज़ आपको सर्व नहीं कर रही है, परेशान कर रही है, उसको आप let go करें और जो भी नई चीज़ें आ रही हैं उनको ज़रूर इस वीक आप welcome करें। एंड देखिए गेवल का कार्ड कहता है इन्वॉल्वमेंट विद the law. तो किसी तरीके की इन्वॉल्वमेंट लॉ गवर्नमेंट से भी कुछ लोगों के लिए रह सकती है, कुछ के लिए पॉजिटिव रह सकती है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है थोड़ी बहुत नेगेटिव है। लेकिन अगेन देखिए इस चीज़ को सुन के आप परेशान ना हो, क्योंकि वीकली रीडिंग में कोई बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, नहीं तो इन जनरल छोटी मोटी सी चीज़ें होती हैं और ये ज़िंदगी है, छोटी मोटी चीज़ें तो चलती ही रहती हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है जेंटल। और देखिए शॉर्ट में अगर मैं इस कार्ड को आपको एक्सप्लेन करूं तो ये कार्ड कहता है slow and steady wins the race. हम सब लोगों ने बचपन में खरगोश और टॉर्टोइज की कहानी सुनी है, जहाँ पे खरगोश बहुत तेज़ी से भागता है, लेकिन जब टॉर्टोइज के साथ रेस होती है तो वो हार जाता है। और देखिए यहाँ पे रीज़न खरगोश के हारने का यही है कि वो बहुत जल्दबाजी करता है, वो बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव होता है और कहीं you know बहुत अगेन तेज़ी से आगे बढ़ता है, थक जाता है, रुक जाता है और इसी प्रोसेस में हार भी जाता है। और कहीं टॉर्टोइज स्लो एंड स्टडी चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है और वो जीत जाता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी मैसेज है कि आपने बहुत ध्यान से, बहुत केयरफुली चीज़ों को डील करना है, कहीं आपने जल्दबाजी नहीं करनी, इम्पल्सिव नहीं होना, और ऐसा आप करते हैं तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।